हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ कल के दिन की बात करें, कल सुबह साढ़े दस बजे इसी चैनल के ऊपर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड होने वाला है। सो ज़रूर रिमाइंडर सेट करके रख लेना, वो वीडियो बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए। उसी के साथ साथ आज के दिन के जितने भी कीमती वीडियोज़ है, सभी वीडियो के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यहाँ पे मिल जाएंगे। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है कि यहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग डेटा, अलग-अलग रिपोर्ट्स हम लोगों को यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। और जो रिपोर्ट्स मुझे जेन्युइनली लगता है मेरे हिसाब से कि यस वो वैलिड है, कुछ डेटा उसमें जो प्रेजेंट किया है वो जेन्युइन डेटा है, राइट, तो मैं ज़रूर वो आपके सामने यहाँ पे रख देता हूँ। सो उसको मानना है, फर्दर स्टडी करना है, येस और नो, वो कंप्लीटली हर एक इंडिविजुअल का अपना अपना डिसीजन है। पर ज़रूर मैं आप लोगों के सामने ये रिपोर्ट ज़रूर रखना चाह रहा था, क्योंकि दोस्तों आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे दुनिया भर में जितने भी कंट्रीज़ है उसमें अभी इन्वेस्टमेंट के लिए सबसे ज़्यादा फोकस्ड अगर कोई कंट्री रहती है तो वो है इंडिया। और ये ऐसी बात मैं नहीं कर रहा हूँ दोस्तों, इसके पहले का भी ट्रेलर हम लोग देख चुके हैं 2020 में जब बाजार क्रैश हुआ था। सो इमर्जिंग मार्केट के लिए हर किसी को पता है दोस्तों, इंडियन मार्केट को ही सबसे पहले चॉइस दी गई थी और गजब का फॉरेन इन्वेस्टर्स का भी पैसा हम लोग को यहाँ पे देखने को मिला था। अभी बहुत सारे लोग ये भी कहेंगे सर फॉरेन इन्वेस्टर का पैसा तो आया था बट पैसा जा भी तो रहा है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए, ऐसा कभी नहीं होता कि बस वो लाइफ टाइम पैसा लगाते रहेंगे और लाइफ टाइम पैसा निकालते रहेंगे। ये प्लस माइनस का खेल कई सालों से चल रहा है और आ, मतलब अभी भी चल रहा है और आगे भी चलेगा। सो ये तो चलता रहता है, राइट। इंपॉर्टेंट डेटा कौन सा रहता है वो मैं अभी आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ। और जैसे मैंने आप लोगों को बताया दोस्तों, ये जितनी भी चीज़ें अभी मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे रख रहा हूँ, अलग-अलग इस तरीके के रिपोर्ट्स हम लोगों को रिसर्च रिपोर्ट्स देखने को मिल जाते हैं, डेटा देखने को मिल जाते हैं। बहुत लंबी रिपोर्ट्स रहती है ये, बट ये एक पाँच दस मिनट का ये जो वीडियो है इसके माध्यम से आप लोगों को जो भी क्रक्स है उस रिपोर्ट का वो आप लोगों को यहाँ पे मिल जाता है, राइट। अगर आप इन चीज़ों को पढ़ने जाओगे तो शायद से आपको आधा एक घंटा लग जाएगा। इससे अच्छा ये पाँच दस मिनट के वीडियो में सारी चीज़ें आप लोगों को समराइज फॉर्म में मिल जाती है। सो दोस्तों यहाँ पे आप सभी लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ पे जो भी मैं बात कर रहा हूँ वो इक्विटी मार्केट से रिलेटेड कर रहा हूँ। इक्विटी मार्केट एंड इक्विटी में इन्वेस्ट करने के दोस्तों अगर देखा गया तो इस रिपोर्ट के हिसाब से बोल रहा हूँ, दो चीज़ें हमेशा देखी गई है। दो चीज़ें मतलब आइदर एक ऐसे प्लेयर रहते हैं जो खुद से पैसा लगाते हैं इक्विटी में, या फिर जो दूसरे चीज़ रहते हैं आप लोगों को पता है वो म्यूचुअल फंड का इस्तेमाल करते हैं, या फिर जो पोर्टफोलियो जो मैनेज करने वाले रहते हैं उनको पैसा देते हैं, राइट। सो इसी तरीके की चीज़ें हम लोग को देखने को मिली है। एंड जो दोस्तों यहाँ पे डेटा हम लोग को देखने को मिल रहा है, पीएमआई का डेटा, जो पोर्टफोलियो मैनेजमेंट इंडस्ट्री रहता है दोस्तों, उससे रिलेटेड डेटा हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड आप सभी लोगों को पता है कि हर कोई स्टॉक मार्केट में डायरेक्टली इन्वेस्ट करने नहीं बैठता है, हर किसी की अपनी अपनी प्रोफेशनल लाइफ है। अगर हम लोग डॉक्टर की बात करें, इंजीनियर्स की बात करें, राइट। तो इनको भी मार्केट में इन्वेस्ट करना रहता है, बट उनका अपना एक्सपर्टीज अलग है, बट फिर भी वो अपने पैसे को ग्रो करना चाहते हैं, तो फिर वो क्या करते हैं, यस म्यूचुअल फंड का इस्तेमाल करते हैं या फिर ये अलग-अलग स्कीम्स देखने को मिलते हैं उनमें वो जाते हैं। और दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को पता है, आप लोगों ने एक वर्ड सुना होगा AUM, asset under management. AUM का अर्थ क्या रहता है? असेट अंडर मैनेजमेंट मतलब क्या रहता है कि कितना पैसा वो कंपनी यहाँ पे क्या करती है, वो मैनेज कर रही है, उसी को AUM हम लोग यहाँ पे बोलते हैं। और दोस्तों ये पूरे इंडस्ट्री की अगर हम लोग डेटा की बात करें, DIS भी हम लोग को सारा देखने को मिल रहा है, वो इंडिया का इतना मैसिव तरीके से ग्रो कर रहा है दोस्तों, उसी से रिलेटेड डेटा अभी फिलहाल हम लोग को देखने को मिल रहा है। मतलब अगर मैं बात करूँ दोस्तों 2012 की, 2012 मतलब एग्जैक्टली 10 साल पहले, तो दोस्तों यही जो AUM का डेटा था वो था 10,000 करोड़। यस 10,000 करोड़। प्रे-, प्रेजेंटेशन थोड़ा खराब है, थोड़ा सा आप लोग फोकस कर सकते हो जो मैं बोल रहा हूँ उसके ओर। कितना था? 10,000 करोड़। आप चाहो गूगल करके सारा डेटा आप लोगों को मिल जाएगा, बहुत ही इजीली अवेलेबल रहता है। कितना रहता है 2012 में? 10,000 करोड़। इतनी कोई बड़ी बात नहीं थी ऑब्वियसली, क्योंकि अवेयरनेस भी इतना ज़्यादा नहीं था और एक्सेस भी इतना ज़्यादा नहीं था। 10,000 करोड़ 2022, 10 साल में दोस्तों, कैन यू इमेजिन इंडिया में यही डेटा कितना बढ़कर हो चुका है 10,000 करोड़ से। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा ये डेटा हो चुका है 3 लाख करोड़ तक। यस, मैंने 30,000 नहीं बोला है दोस्तों, मैंने 3 लाख करोड़ बोला है। 10 साल पे पीछे जाओगे तो 10,000 करोड़ था, एंड यहाँ पे 2022 में किसी ने सोचा भी नहीं था कि यही डेटा इंडिया का 3 लाख करोड़ तक जाते हुए देखने को मिल रहा है। एंड दोस्तों ये एस्टिमेट किया जा रहा है कि यहाँ पे 2032 मतलब आने वाले नेक्स्ट 10 साल की बात करें, वर्स्ट सिनेरियो को भी अगर हम लोग पकड़े तो भी यहाँ पे ये जो डेटा 30 लाख करोड़ तक जा सकता है। सो आप अंदाज़ा लगा सकते हो दोस्तों ये कितना पैसा रहेगा जो हम हमारे मार्केट में डायरेक्टली हो या फिर इनडायरेक्टली हो यहाँ पे आते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। और ये तो हमारे ही हिसाब से हम लोग यहाँ पे बात करें, बाकी का जो डेटा आएगा वो तो अलग ही है। सो, ये जो हम लोग बोलते हैं ना कि एज अ इन्वेस्टर हम लोगों के लिए ये सारा डेटा इंपॉर्टेंट काम करता है। हम इंडिकेटर्स नहीं देखते, राइट। इंडिकेटर्स, वो चार्ट पैटर्न, वो यूजुअली ट्रेडर लोगों के लिए रहता है। अगर हम लोग इन्वेस्टर्स के हिसाब से बात करें, हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट रहता है, हमारे कंपनी करेगी क्या, क्या हमारे इंडियन मार्केट में पैसा आएगा या नहीं आएगा, क्या इंडियन मार्केट में ग्रोथ है। तो ग्रोथ तो दोस्तों मैं आंख बंद करके भी आप लोगों को बोल सकता हूँ कि आने वाला समय ये जो 10, 15, 20, 25 साल ये इंडियन मार्केट के लिए तो बहुत ही शानदार रहेगा। और इससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस भी मैं बना चुका हूँ। मैं अगेन कहना चाहूँगा, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मंडे के दिन हो जाएगा धमाका, ये तो प्लस माइनस चलता रहता है, ये तो रोज़ की बात है। मैं लंबी अवधि की बात कर रहा हूँ दोस्तों, भविष्य में थोड़ा लंबा सोचने की मैं बात कर रहा हूँ। जैसे 2012 में किसी ने सोचा नहीं होगा कि 2022 में 10,000 करोड़ का 3 लाख करोड़ तक हम लोगों को इंडस्ट्री बनते हुए देखने को मिलेगा। वैसे ही हम लोग यहाँ पे बात करें आने वाले 10 साल की, इनफैक्ट मुझे लगता है ये 30 लाख करोड़ भी नहीं उसके भी परे रहेगा, क्योंकि अवेयरनेस बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है। सो इससे हमें आउटकम क्या निकल कर आता है? आउटकम ये निकल कर आता है कि अगर आप अच्छे कंपनीज में इन्वेस्ट कर रहे हो तो अभी के जो प्लस माइनस चीज़ें चल रही है उसको देखकर निराश मत होना दोस्तों, ये मार्केट का ही पार्ट है।
अगर ये चीज़ें अगर आप हजम नहीं कर सकते, आप मार्केट में नहीं टिक सकते। और ये चीज़ें अगर आपने हजम कर ली तो आप मार्केट में टिक गए। 2020 भी क्रैश हुआ था, 40% मार्केट डाउन हुआ था, दुनिया खत्म हो गई, बिल्कुल भी नहीं हुई, तो आगे भी नहीं होगी, अभी भी नहीं होगी, ये तो चलने ही वाला है दोस्तों। तो ये चीज़ आप लोगों को समझ में यहाँ पे आनी चाहिए। तो अगर आप इन्वेस्टेड हो तो इन्वेस्टमेंट कंटिन्यू कीजिए। प्लस उस रिपोर्ट में बताया गया है कि क्यों इंडिया को ज़्यादा फेवरेबल बताया जा रहा है। मैं अगेन कहना चाहूँगा, आप चाहो तो इन चीज़ों को चाहो तो डिनाई भी कर सकते हो। इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन बाकी कंट्रीज़ की हालत आप लोगों ने देख ली दोस्तों, इतना ईजी नहीं है इन्फ्लेशन को काबू करना। एंड खास करके जो वेस्टर्न कंट्रीज है, यूएस की बात करें, यूरोपियन कंट्रीज की बात करें, यूके की बात करें, उन्होंने 40-50 साल के बाद ये चीज़ें देखी है because of, uh, Covid, then again suddenly war start हो गया, तो उनके लिए इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा तकलीफ होने वाली है। बट इंडिया की बात करें तो इंडिया में दोस्तों इन्फ्लेशन पहले भी था, आज भी और भविष्य में भी रहने वाला है। मैंने आप लोगों को बताया 150 करोड़ का देश है दोस्तों, कहाँ से डिमांड फुलफिल करोगे आप हर किसी का, तो हमेशा सप्लाई साइड से हम लोग को प्रॉब्लम देखने को ही मिलेगी। सो इन्फ्लेशन इंडिया में पहले भी था, सिर्फ प्लस माइनस होते रहेगा, राइट। तो ये चीज़ें इंडिया इसके लिए यूज टू है दोस्तों। एंड इंडिया में इन्फ्लेशन हम लोग को धीमे धीमे करके कंट्रोल भी होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। बट विदेश की अगर हम लोग बात करें दोस्तों, वहाँ से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिलने वाला है। प्लस अगर हम लोग बात करें हमारे इंडिया की ही, तो कमोडिटी के प्राइजेस आप देख सकते हैं, दाम भी कितने सडनली हम लोग को नीचे आते हुए देखने को मिले। तो यही चीज़ें दोस्तों इंडिया को आने वाले समय में बहुत ही ज़्यादा फेवरेबल मार्केट के तौर के ऊपर यहाँ पे सामने रखने वाली। कमोडिटी के दाम आएंगे, आप लोगों को पता है अल्टीमेटली ये मार्केट को ही रिफ्लेक्ट करेगा। तो ये चीज़ें बताती है दोस्तों कि इंडियन मार्केट्स आने वाले समय में गजब की तेज़ी यहाँ पे दिखा सकता है। एंड तेज़ी मतलब मैं वापस कह रहा हूँ, छोटा मत सोचिए, लॉन्ग टर्म की सोचिए। एंड इसके चलते दोस्तों एच एन डब्ल्यू मतलब हाई नेटवर्थ वाले जो इन्वेस्टर रहते हैं, जिनके पास बहुत अरबों खरबों का पैसा है, वो इंडिया में ही इन्वेस्ट करने के लिए यहाँ पे ज़रूर आएंगे। प्लस अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों, तो यहाँ पे एक बहुत बड़ा एडवांटेज जिससे रिलेटेड मैंने एक डिटेल रिपोर्ट रिसर्च भी बनाया था, फॉरेन इन्वेस्टर्स वो ऐसे कंट्री में जाना ही नहीं चाहते जहाँ पे एग्रेसिव लीडरशिप है। जैसे कि बहुत सारे फॉरेन इन्वेस्टर का पैसा रशिया में इन्वेस्ट किया था, डूब गया, फंस गए वो लोग। क्यों? क्योंकि एग्रेसिव लीडरशिप है वहाँ पे, इस कंट्री के ऊपर अटैक करो, उस कंट्री के ऊपर अटैक करो, इसका एरिया ले लो, उसका एरिया ले लो, राइट। चाइना भी उसी राह पे है, ताइवान के ऊपर अटैक करो, ये एरिया ले लो, इंडिया के साथ झगड़ा, जापान के साथ झगड़ा, इनफैक्ट रशिया के साथ भी झगड़ा। तो ऐसे कंट्री में इन्वेस्टेड रहना फॉरेन इन्वेस्टर के लिए बहुत ही बड़ी रिस्क बन चुकी है। क्यों? क्योंकि कल अगर कुछ इश्यूज हो गए, राइट, तो चाइनीज सरकार आप लोगों को पता है कि वहाँ पे क्या चलता है, तो वो कुछ भी डिसीजंस लेते हैं, तो इसके चलते वो लोग अटक जाएंगे। और ऐसे माहौल में सबसे बेस्ट कंट्री अगर कोई है इन्वेस्ट करने के लिए ऑल्टरनेटिव माध्यम के हिसाब से, जहाँ पे ग्रोथ भी आना बाकी है, तो वो इंडिया ही हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। ये मुझे पॉइंट सबसे अच्छा लगा था, जिसको मैं बहुत बार आप हर किसी रिसर्च रिपोर्ट में एडिशनली बताता हूँ। सो ये भी पॉइंट दोस्तों बहुत ही वैलिड पॉइंट है। एंड इसके चलते बहुत सारा पैसा चाइना से हम लोगों को, रशिया तो छोड़ दीजिए, चाइना से इंडिया में डाइवर्ट होते हुए देखने को भी आप लोगों को ज़रूर मिलेगा। सो ये जो एडवांटेज है दोस्तों इंडियन मार्केट को, इंडियन कंपनीज को लॉन्ग टर्म में ज़बरदस्त यहाँ पे मिलने वाला है। एंड जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि फॉरेन इन्वेस्टर, राइट, जो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, देखिए एफ आई एस जो है वो तो शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म ये प्लस माइनस वाले में यहाँ पे बात करो वो तो आते जाते यहाँ पे रहते हैं। बट अगर एफ डी I की बात करूँ, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, ये बड़े इन्वेस्टर रहते हैं। अगर मैं इक्विटी के हिसाब से भी बात करूँ तो किसी में दस परसेंट से ज़्यादा अगर किसी फॉरेन इन्वेस्टर ने पैसा लगाए तो उसको भी एफ डी I में पकड़ा जाता है। एंड एफ डी I की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो आप लोग देख सकते हैं एफ I S का डेटा अलग रहता है, एफ डी I की बात करें तो देख सकते हो हाल ही में इससे रिलेटेड भी मैंने वीडियो बनाया था। India has recorded highest ever annual F D I inflow of 83.57 billion US dollar in financial year 21-22। और ये रिकॉर्ड आप देख सकते हो दोस्तों, हम लोग को बढ़ते हुए जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। पहले 62 था, 18 19, 19 20, 74, then 81, then 83। सो ये बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रो यहाँ पे होते हुए देखने को मिल रहा है। ये जो इन्वेस्टमेंट रहती है एफडीआई की, ये बहुत लंबे समय के लिए यहाँ पे रहती है और ये आने वाले समय में हम लोग को और भी ग्रो होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। जो एफ I S है ये प्लस माइनस मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ इस लोग आपको बताने के लिए, क्योंकि ये सिचुएशन के हिसाब से वो चलते रहते हैं। जैसे कि आप चाहो तो बोल सकते हैं ट्रेडिंग टाइप ही रहता है कि अभी आए चले गए, कुछ टाइम के बाद वापस आएंगे, ये चलता रहता है उनका। बट ये बहुत लंबे अवधि के इन्वेस्टर टाइप यहाँ पे रहते हैं। सो आप अंदाज़ा लगा सकते हो दोस्तों, इसके चलते आने वाले समय में इंडियन मार्केट में बहुत ही गजब की अपॉर्चुनिटी यहाँ पे रहने वाली है। एंड मैं बार बार कह रहा हूँ दोस्तों, छोटा मत सोचिए, छोटा मतलब एक दिन में क्या होगा, चलो मंडे के दिन मतलब क्या भागेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं इसका कंक्लूजन। या फिर एक हफ्ते में क्या होगा, एक महीने में क्या होगा, एक साल में क्या होगा, इससे कुछ भी नहीं पता चलता है दोस्तों। मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों बहुत वन एक डिकेड की बात करें, दो डिकेड की बात करें, मतलब दस दस बीस बीस साल की। एंड अगर आप इसमें इन्वेस्टेड रहोगे इस मार्केट में, अगर आप चाहते हो तो, तो बहुत ही अच्छा खासा पैसा आपका यहाँ पे ग्रो होने वाला है, राइट। सो बस ये रिपोर्ट से हम लोग को यही कॉन्फिडेंस मिलता है कि हम लोग जो जिस दिशा में जा रहे हैं बहुत ही सही डायरेक्शन में जा रहे हैं। और इंडियन मार्केट में दोस्तों इसके चलते बहुत ही मतलब इतिहास बना देगा, इस तरीके की चीज़ें हम लोग को देखने को मिल रही है। दस दस साल में हम लोगों ने कभी ये चीज़ें देखी नहीं थी, ऐसे रिकॉर्ड ब्रेक होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि फिलहाल के हिसाब से हम लोग बोल सकते हैं कि स्टेबल गवर्नमेंट भी है। जब गवर्नमेंट स्टेबल रहती है, मैं अगेन कहना चाहूँगा ये कोई बीजेपी वर्सेस कांग्रेस वाली बात नहीं है। स्टेबल गवर्नमेंट मार्केट को हमेशा अच्छा लगता है। स्टेबल गवर्नमेंट मतलब मैं सेंट्रल गवर्नमेंट की बात कर रहा हूँ। जब वो मेजॉरिटी में रहती है तो ज़्यादा कोई दिक्कतें नहीं होती, डिसीजंस फास्ट होते हैं, राइट। अगर वो तोड़ मरोड़ की सरकार आ गई तो फिर दिक्कत हो गई। तो इसीलिए ये भी एक एडिशनली पॉइंट यहाँ पे रहता है कि क्विक डिसीजंस होते हैं, इसके चलते और भी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल सकता है। सो अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, इस रिपोर्ट के चलते आप ज़रूर इंडियन मार्केट में इन्वेस्ट कर रहे हो तो लॉन्ग टर्म के लिए ज़रूर ज़रूर कंटिन्यू करना। ये रोज़ का प्लस माइनस ये चलता रहता है, निफ्टी पंद्रह जाएगा, दस जाएगा, फिर पच्चीस जाएगा, बीस आएगा, पैंतीस जाएगा, अरे ये चलने ही वाला है, यह आगे भी चलेगा। तो इसकी आदत लगवा दो। एंड अगर आपको आदत हो गई तो बहुत ही बढ़िया बात है। इसके इस, इसके हिसाब से फ्लक्चुएशन से डरना नहीं होता है, ये तो रोज़ चलेगा दोस्तों, रोज़ कुछ ना कुछ तो चलता रहेगा। बट लॉन्ग बिग पिक्चर देखो, बिग पिक्चर में एक बहुत ही बड़ा अपॉर्चुनिटी इंडियन मार्केट में दिखने को मिल रहा है और इसका नज़ारा आपको भविष्य में भी ज़रूर देखने को मिल जाएगा। सो आशा करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। ज़रूर आपको भी आप भी अपनी राय रख सकते हो कि इस रिपोर्ट के चलते कि आपको कौन से पॉइंट अच्छे लगे, कौन से पॉइंट आपको लगते हैं नहीं नहीं इसको तो ज़्यादा ओवर हाइप कर दिया, तो आप वो भी बता सकते हो, राइट। हर चीज़ को ब्लाइंडली कॉपी करने की भी ज़रूरत वैसे नहीं होती है। सो आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।